हाई गाईज कैसे हैं आप लोग क्या कभी आपने दिन में चांद देखा है या शाम में चांद देखा है क्या कभी आपने ये नोटिस किया है कि कभी-कभी चांद रात में तीन गंटे के लिए उगता है कभी-कभी छे गंटे के लिए उगता है कभी-कभी आपको अर्ली मॉर और घटता है तो पहले आप वीडियो देख लें आज के एक्सपरिमेंट में यह आपका सन है यह ग्लोब जो है यह आपका अर्थ हो गया और यह आपका मुन हो गया अब सबसे पहला कॉंसेप्ट जो आपको समझना है वो यह समझना है कि जब हम संसेट की बात करते हैं और संर यहां से आ रहा है तो आपको horizon ऐसे डो करना प theor तो यह आपका horizon हो जाएका ठीक है तो जब और यह तो इसके इस्टर वाला पारट यह यहांप राथ हो रहा है और इसके इदर वाला जो पार talkin a र यहांप डे हो रहा है अब जब अर्थ रोटेट होगासдо फेंपल कि आप सक इस पर यहां पर है नंत्र अट पर तो अभी आप रात हो रहा हा है जैसे आप यहां पर horizon को cross करेंगे आपको sun करने अब जि'tuję देखना शुरू हो जाएगा जैसे अपको sun करना शुरू है यहां पर स्मराइज हो रहा है ठीक फिर यह जब आप the सीपर निट रूटेट के यहां पर पुंचेगा तो आपको दो फर का बंद वजे है जब आपको सन आपके सेर पर दिखाई देगा और उसके बाद अगले यह जो यह पहूंचेगा तो यह शाम का च्थे बज़ क्या शाम के चे पिक में होगा जो कि sun rays के perpendicular है ठीक है अब इसी concept के साथ आप समझेए moon को तो चलिए आप देखते हैं कि मान लीजे कि यहाँ पर अभी sunrise होने वाला है जहाँ पर आप हैं ठीक यह moon है अगर moon इस position पर होगा तो आपने पिछले वीडियो में देखा था moon अगर इस position पर है तो यह new moon का condition है तो new moon के condition में जब यहाँ पर अर्थ से आपका sunrise हो रहा है आप देखिए यहाँ पर जैसे ही sunrise होगा आपको यह जो new moon वाला जो moon है वो दिखाई देना शुरू होगा although इसका यह dark part आपको दिखाई देगा इसलिए दिखेगा नहीं तो जैसे ही यहाँ पर sunrise होना शुर यहाँ से 12 बज़ गया तब आपको यह पूरे सर के उपर देखेगा हलांकि यह साफ आपको दिखाई नहीं देगा क्योंकि यह dark है new moon जो है वो दिखाई नहीं देता है और उसके बाद जब यह यहाँ पहुंचेगा तो इसके साथ क्या होगा moon का set sunset और moon set एक साथ होगा ठी इसको देखते हैं कि जब यह full moon के case में क्या होता है तो full moon के case में अप यहाँ से देखेए शुरू करेए तो जब आपके सन्राइज हो रहा है आपको full moon दिखाई नहीं देगा जब आपके यहां आफ्टर नून हो रहा है यहां पे तब भी आपको दिखाई नहीं देगा जब आपके यहां शाम हो रहा है तब तक आपको दिखाई नहीं देगा और जैसे यह अर्ली मॉर्णिंग है 6 पी एम और यह 6 पी एम जैसे ही यहाँ पर आपका Sunset होना शुरू होगा Sunset हो रहा है आपको Sun दिखाए देना बंद हो रहा है वैसे ही आपको Moonrise शुरू हो जाएगा Moon दिखाए देना शुरू होगा और जैसे ही आप Midnight को पहुँचेंगे आदी रात को यह Moon आपके सर के उपर होगा यहाँ से आपको Moon दिखाए देना बंद हो जाएगा clear है तो फुल Moon के केस में Evening 6 में यह Moonrise होगा और Early Morning 6 पे यह Moon Set हो जाएगा अब देखते हैं कि जब Moon यहाँ से वन विक के बाद इस पोजिशन पर पहुँचता है तो क्या होता है ठीक इस पोजिशन में अभी आप देखिए कि आप Earth पे यहाँ पे हैं तो आपके हाँ संराइज हो रहा है तो Moon दिखाए देगा क्या नहीं तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि इसके यह जो Moon के respect में आपको पहले Moon का Horizon आपको यह इमेजनरी लाइन तो यह Moon का Horizon हो गया तो जब Earth इस position पर होगा तो Moon इसको दिखाई नहीं देगा आपको Moon दिखाई नहीं देगा वहाँ से जब आपके हाँ संराइज हो रहा है जब आपके हाँ Afternoon होगा तो आप Moon के Horizon को टच कर रहे हैं आप Moon के Horizon में एंटर कर रहे हैं तो क्या होगा कि Sun के Respect में जब आपके यहां 12 बज़ रहा है तो आपको Moon दिखना शुरू हो जाएगा क्योंकि आप इस Horizon में एंटर कर रहे हैं तो यहां पर क्या हो गया? Moon Rise कितने बज़े हुआ तो 12 बज़े ठीक? और जब यह Rotate होता हुआ होता हुआ यहां पर पहुँच जाएगा यह आप Imaginary Line ड्रॉ करके रखेगा तो आप कहां से क्या हुआ? कि आपका Moon Rise हो गया अब यह Rotate करता करता जब अर्थ पे आप जिस पोजीशन पर वहां पे Sun के Respect में क्या हो रहा है? Sunset हो रहा है जब Sunset होगा तो Moon आपके सर के उपर होगा आपको सबसे Clearly दिखेगा और उसके बाद जब यह Rotate का 12 बज़ेगा तो क्या होगा कि आप इस Horizon पर पहुँच गया Moon के Respect में जो Horizon पहुँच गया अब इसके बाद क्या होगा? Moon सेट हो जागा इसके बाद आपको Moon दिखाई नहीं देगा आप यहां से देखिए तो Moon आपको दिखाई नहीं देगा आपने देखा कि Earth पे 12 बज़े था आपके Respect में तो Moon राइज हुआ इस पोजिशन पर जब Moon होगा तो जब 12 बज़े के बाद 2-3 बज़े तक बहुत Bright Light होता है तो शायद आपको ठीक से नहीं देखे पर 3-4 बज़े के आसपास शाम में आप आराम से Moon को देख पाएंगे क्योंकि जो Sun का Light है वो थोड़ा कम हो जाता है तो यही कारण है कि आपको दिन में भी कभी-कभी Moon दिखाई देता है अच्छा और यह सेट हो गया राद के 12 बज़े वैसे ठीक अगर आप इमेजिन करें यहाँ पर इस पोजिशन पर तो फिर साब क्या करेंगे यह इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे यह Moon का Horizon हो गया तो Moon के Horizon के साब से राद के 12 बज़े आपको यह Moon दिखना शुरू होगा ठीक और सुबा के 6 बज़े यह आपके सर पे होगा और दोफर के 12 बज़े जब आप यहाँ पहुंचेंगे दोफर के 12 बज़े यह Moon जो है वो सेट होना सुरू हो जाएगा और इसके बाद यह Moon सेट हो जाएगा तो आपने देखा कि अलग अलग पोजिशन पर आप इसली कालकुलेट कर सकते हैं कि कब Moon राइस होगा और कब Moon सेट होगा चलिए यहाँ एक्जामपल लेते हैं कि यह और इसके एकदम 45 डिगरी पर इस पोजिशन पर तो अगर Moon यहाँ पर हो ठीक है तो आप क्या करेंगे Moon के रिस्पेक्ट में इमेजिनरी लाइन ऐसे ड्रॉ कर लेंगे यह 45 डिगरी पर ठीक है तो आप देखिए कि यह सुबह 6 बज़ रहा है आप यहाँ पर है Sun के रिस्पेक्ट में यहाँ पर सुबह का आपका 6 बज़ रहा है अब जब रोटेट होते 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 हो यह सुबह का 9 बज़ा तब आपका क्या हो गया यह Moon राइज हो गया फिर जब आपका शाम का 3 बज़ा तो यह आपके सर पर है ठीक है फिर ऐसे ही जब रात का 9 बज़ेगा तो यह Moon सेट होना शुरू हो जाएगा तो इस तरह से आप जहां भी Moon जिस भी पोजिशन पर हो उसके हिसाब से आप Imaginary Land रो करिए जो आपका Moon का Horizon होगा और उसके हिसाब से जब आप Enter करेंगे उस Horizon में तो Moon Rise होगा और जब आप वहां से एक्जिट करेंगे तो Moon Set हो जाएगा दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और इस तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो को देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए